हमारे साथ मौजूद हैं प्रदेश के गन्ना विकास मंत्री Laxmi Narayan Chaudhary. चौधरी साहब, प्राथमिकताएं तो अब तय हो गई होंगी आपके काम की, लेकिन आज जिस तरह से मुख्यमंत्री ने कहा कि 100 दिन का एजेंडा सभी मंत्रियों को दिया जा रहा है, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, ये पूर्व में भी जब पहले हमारी सरकार बनी थी 2017 में, उस दिन भी 100 दिन का एजेंडा दिया गया था। निश्चित रूप से अब जो एजेंडा दिया जाएगा 100 दिन का, उसे पूरा करेंगे। जहाँ तक प्राथमिकता की बात है, आदरणीय मुख्यमंत्री जी भी तय करेंगे और हम स्वयं भी विभागवार अपनी प्राथमिकताएं तय करेंगे। अभी मैंने आज ही ऑफिस अटेंड किया है। मैंने मंडे में मीटिंग बुलाई है अधिकारियों की, उस दिन हम सारी 100 दिन की प्राथमिकताएं तय करेंगे और इसके बाद जो भी विश्वास आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने और पार्टी हाई कमान ने जताया है मेरे ऊपर, मैं कोशिश करूंगा कि उस पर खरा उतरूं।
Laxmi Narayan Chaudhary जी, बड़ी चुनौती है आपके लिए गन्ना विकास मंत्रालय, चूँकि किसानों का भुगतान, चूँकि जो पूर्ववर्ती मंत्री थे सुरेश राणा जी, उनका बेहतरीन काम था जिस तरह से देखा जाए, लेकिन फिर भी वो हार गए। आपको लगता है कि उन तमाम किसानों को एक तरह से सेटल करना, उनका भुगतान करना आपके, आपके लिए सबसे बड़ी चुनौती होगी?
देखिए, ये हार जीत का जो पैमाना है वो इस बात से तय नहीं होता। आदरणीय राणा जी ने बहुत अच्छा काम किया गन्ने में, महाराज जी के नेतृत्व में। चुनाव हार गए, ये एक अलग बात है, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि हार जीत का पैमाना इससे तय नहीं होता।
लेकिन कहीं खामियां जरूर होंगी भुगतान में, इसीलिए किसानों ने खासकर जाट जो वहाँ पर बाहुल्य क्षेत्र है उनका साथ नहीं दिया।
मेरे ख्याल से जितने, जितना गन्ने का किसान है UTTAR PRADESH में, उसमें मुश्किल से 15 या 20% जाट है। ये जाट तो इस तरह बदनाम है जैसे शहर में ऊंट बदनाम होता है। भाई जाट का क्या मतलब, जाट यदि गन्ना बोता है तो गन्ना तो और भी जातियां बोती हैं, जितने मेरठ में, मुजफ्फरनगर में, शामली में, बागपत में जो भी जातियां हैं सभी गन्ना बोते हैं। जितनी मिलें हमारे इस इलाके में हैं, इतनी मिलें हमारी पीलीभीत तो तराई के इलाके में है, उतनी ही हमारी पूरब के इलाके में है। तो गन्ना तो सभी बोते हैं। लेकिन यह है एक हमारी कोशिश होगी किसान को वाजिब दाम समय पे मिल जाए तो फिर किसान को कोई दुख नहीं होता।
आपने कहा वाजिब दाम समय पर मिल जाए, आपको लगता है कि पूर्ववर्ती सरकार में वाजिब दाम समय पर नहीं मिला, खासकर अगर योगी जी के पहले कार्यकाल की बात करें, आपको लगता है कि उससे नाराजगी बहुत ज़्यादा थी इसलिए हार का सामना करना पड़ा? सभी जानते हैं कि उन्होंने बढ़िया काम किया, पारदर्शिता थी काम में, ट्रांसपेरेंसी थी काम में, हम लोग ने भी देखा।
आप इलेक्शन का रिकॉर्ड देखिए, UTTAR PRADESH को जैसे तीन चार भागों में बांटा जाता है, सबसे ज़्यादा सीट पश्चिम UTTAR PRADESH से भारतीय जनता पार्टी को मिली है। हमने मात्र सोलह सीट, एक सौ दस सीट थी पहले, अब के हमें चौरानवे मिली है, सोलह सीट कम आई है, जबकि पूर्वी UTTAR PRADESH में तेईस कम आई है और मध्य में पिछली बार से सत्ताईस कम आई है। सबसे अच्छा रिजल्ट पश्चिम UTTAR PRADESH का रहा है, लेकिन केवल दो जिलों के ऊपर पश्चिम UTTAR PRADESH, पश्चिम UTTAR PRADESH, दो ही जिलों के ऊपर एक जाट नाराज, जाट नाराज, ऐसा नहीं है। कभी मथुरा में आज तक किसी भी दल को पांचों सीट नहीं मिली, पहली बार मिली। आगरा में नौ में से नौ सीटें पहली बार मिली। अलीगढ़ में छह में से छह सीट पहली बार मिली। आपके बुलंदशहर में छः, सात, आठ सीट हैं, आठों अब के बीजेपी को मिली। नोएडा में तीन में से तीन मिली, गाजियाबाद में छह में से छह मिली। एटा में जहां उनका गढ़ था वहां तीन में से तीनों, सॉरी चार में से चारों हमारी हैं। जहां कासगंज उनका गढ़ था वहां तीन में से तीनों हमारी हैं। फर्रुखाबाद जहां उनका गढ़ था उसमें से पाँच, छह में से छहों हमारी हैं। तो बताइए अब कहाँ किसान नाराज रहा? किसान तो हापुड़ तीन सीट है, तीनों हमारी हैं।
लेकिन लक्ष्मीनारायण जी आपकी बात करें, अब आप कितना बड़ा चुनौती मानते हैं गन्ना विकास, गन्ना भुगतान? चूंकि आपने देखा है कि बेहतरीन काम किया फिर भी हार गए, मतलब एक पैमाना माना जा रहा है हार जीत का।
देखिए, ये मैं पुनः कह रहा हूं, ये पैमाना हार जीत का नहीं है। एक ये लोग जब मेरे पास पशुधन विभाग और डेयरी थे तो ये कहते थे कि पिछले चालीस साल में कोई भी मंत्री रिपीट नहीं हुआ। चालीस साल से सब जो कोई इन विभागों में रहता है वही हार जाता है। मैं पचास हजार वोट से जीता हूँ।
लेकिन लक्ष्मीनारायण जी आज आपने बोला कि मैंने ऑफिस ज्वाइन किया, आपने देखा होगा गन्ना भुगतान का पूरा विवरण, आज आपने फाइल चेक की होगी, तो उसमें क्या कुछ खास आपको लगा या वही पुराना है?
अभी मैंने बताया आपको, मैं मंडे में मीटिंग करूंगा। पूरी रिपोर्ट के लिए मैंने केन कमिश्नर और उनसे बोल दिया है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी से।
निश्चित रूप से जो भी संभव मैंने बताया आपको, जो मेरे ऊपर भरोसा किया है मुख्यमंत्री जी ने और पार्टी ने, मैं उस पर खरा उतरने
कितने दिन में बकाया भुगतान हो जाएगा 100 दिन के एजेंडे के भीतर? ये एक एकदम खरा सवाल है।
मैं आपको, मैंने ये बताया आपको, मुझे आप सब लोगों के सहयोग से और ईश्वर की कृपा से आज तक छठवीं बार में मंत्रालय बारह विभाग देखने को मिले हैं और कभी किसी विभाग में मुझे पीछे मुड़ के नहीं देखना पड़ा। तो मुझे पूरी उम्मीद है एक आदरणीय मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद से और पार्टी हाईकमान के आशीर्वाद से मैं गन्ने के क्षेत्र में भी किसानों की सेवा करने में सफल रहूंगा।
आपसे बात करने के लिए शुक्रिया। कैमरामैन रोहित के साथ पुष्कल, Bharat Samachar, दिल्ली।